नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर एक नए वीडियो के साथ में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं shala darpan shikshak app के संबंध में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, 5/9/2023 को राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान समारोह में माननीय मुख्यमंत्री महोदय के द्वारा shala darpan shikshak app का शुभारंभ किया जा चुका है। और इस ऐप के माध्यम से प्रत्येक टीचर को अपने स्टाफ आईडी के माध्यम से लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद में स्वयं की उपस्थिति आपको दर्ज करनी है। पहला महत्वपूर्ण कार्य shikshak app के माध्यम से आपको लॉगिन करना है और स्वयं की जो प्रेजेंट है वो आपको दर्ज करनी है डेली। और उसके बाद में अपनी जो क्लास टीच, जिस भी कक्षा के आप क्लास टीचर हैं उस कक्षा के सभी बच्चों की उपस्थिति आपको इसी shikshak app के माध्यम से प्रतिदिन ऑनलाइन दर्ज करनी है। यह आपका इस ऐप के माध्यम से महत्वपूर्ण कार्य है। प्रथम चरण में यह जो कार्य है सभी राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रारंभ किया जा रहा है। अगर यह प्रथम चरण सफलतापूर्वक कार्य करता है तो द्वितीय चरण में इसको आगे बढ़ाया जाएगा। तो इस ऐप के माध्यम से क्या कार्य संस्था प्रधान के रहने वाले हैं अपने स्टाफ के लिए, तो संस्था प्रधान का पहला कार्य है कि स्वयं एवं अपने जो समस्त स्टाफ है उनके मोबाइल में आपको यह जो ऐप है shikshak app वो डाउनलोड करवाना है और इंस्टॉल करवाना है। यह संस्था प्रधान को सुनिश्चित करना है कि प्रत्येक स्टाफ के पास में यह shikshak app होना चाहिए। इसके बाद में संस्था प्रधान को यह सुनिश्चित करना है कि प्रतिदिन प्रत्येक विद्यार्थी की उपस्थिति जो है इस ऐप के माध्यम से दर्ज होनी चाहिए। इसके बाद में कक्षा अध्यापक की जो मैपिंग है वो भी आपको shala darpan पोर्टल पर करनी है। यह कार्य संस्था प्रधान को देखना है। इसके बाद में कक्षा अध्यापक के अनुपस्थित होने पर शाला दर्पण जो प्रभारी है उनके माध्यम से जो शाला दर्पण पर जो प्रेजेंट का मॉड्यूल है उसके माध्यम से उस दिन की सभी कक्षाओं की उपस्थिति शाला दर्पण प्रभारी को करनी है। इसके बाद में कक्षा अध्यापकों द्वारा दर्ज जो विद्यार्थियों की जो उपस्थिति है एवं स्टाफ की ऐप पर दर्ज व पोर्टल पर उपस्थिति को प्रमाणित आपको करना है। यह जो कार्य है आपके संस्था प्रदान के लिए निर्धारित किए गए हैं। इसके बाद हम बात करें कक्षा अध्यापक के क्या कार्य होने वाले हैं इस ऐप के संबंध में, तो यह सुनिश्चित करना कि कक्षा के समस्त जो विद्यार्थी हैं वो आपके जो shikshak app है उस पर उपस्थिति हेतु प्रदर्शित हो। यदि कोई छात्र उपस्थिति हेतु आपके ऐप पर प्रदर्शित नहीं होता है तो आपको शाला दर्पण प्रभारी के माध्यम से उस छात्र का प्रपत्र 9 आपको अपडेट करवाना है, पूर्ण करवाना है।
इसके अलावा कक्षा के सभी विद्यार्थियों के ऐप पर प्रदर्शित होने पर प्रथम कालांश में अर्थात पहले ही पीरियड में आपको सभी जो विद्यार्थी है उनकी उपस्थिति दर्ज करनी है। यह कक्षा अध्यापक के कार्य हैं। इसके बाद हम बात करें स्टाफ के क्या दायित्व है, तो प्रतिदिन प्रथम कालांश से पूर्व स्वयं की उपस्थिति आपको इस ऐप के माध्यम से दर्ज करनी है प्रतिदिन। और इसके बाद में संस्था प्रधान द्वारा इस संबंध में दिए जाने वाले दिशा निर्देशों की पालना आपको करनी है। यह पूरे स्टाफ के कार्य है। अब देखते हैं हम शाला दर्पण प्रभारी के संबंध में क्या कार्य है। तो शाला दर्पण प्रभारी को जिन विद्यालयों में ऐप के माध्यम से उपस्थिति दर्ज हो चुकी है उनकी उपस्थिति आपको शाला दर्पण पोर्टल के माध्यम से नहीं करनी है। जैसे ही ऐप से उपस्थिति दर्ज होगी वह उपस्थिति आपको शाला दर्पण पोर्टल पर उपस्थिति मॉड्यूल में आपको प्रदर्शित हो जाएगी। जिस कक्षा की उपस्थिति आपको यहाँ पर शो नहीं होती है उस कक्षा के क्लास टीचर को आपको अवगत करवाना है और यह प्रेजेंट आपको करवानी है। दूसरा कार्य, यदि प्रथम चरण में केवल कक्षा अध्यापक को ही लॉगिन की सुविधा उपलब्ध दी गई है, जो प्रथम चरण स्टार्ट हो रहा है इसके माध्यम से जो कक्षा अध्यापक है उन्हीं को इस ऐप पर लॉगिन की सुविधा दी गई है। जो कक्षा अध्यापक नहीं है, जो टीचर कक्षा अध्यापक नहीं है, उनकी प्रेजेंट शाला दर्पण प्रभारी के माध्यम से शाला दर्पण पोर्टल के माध्यम से की जानी है। इसके बाद में कक्षा अध्यापक के अनुपस्थित होने पर यदि क्लास टीचर किसी दिन अनुपस्थित रहते हैं तो उनकी जो उपस्थिति है एवं कक्षा की जो उपस्थिति है वो शाला दर्पण पर उपस्थित मॉड्यूल के माध्यम से उपस्थिति करनी है। यह कार्य आपके शाला दर्पण प्रभारी के कार्य है। अब हम बात करें कि यह जो पायलट प्रोजेक्ट है वो कब प्रारंभ किया जा रहा है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि उक्त मॉड्यूल का प्रभावी संचालन के लिए 22/9/2023 को एक ऑनलाइन वेबिनार का आयोजन किया गया है और सभी को इस वेबिनार में उपस्थित होना है। और उसके बाद में 2/10/2023 अर्थात 2 अक्टूबर 2023 से सभी राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों में इस shikshak app के माध्यम से ही उपस्थिति दर्ज आपको करनी है। तो इस 2/10/2023 से आपको इस ऐप पर नियमित रूप से कार्य करना है। नियमित रूप से शिक्षकों की व विद्यार्थियों की उपस्थिति सीनियर विद्यालयों के टीचरों को करनी है। धन्यवाद।